फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। चलो आज विशेष की किचन में फिर से कुछ नया हो जाए। आज हम बनाएंगे झटपट से एकदम से ढोकला। देखिए, मैंने यहाँ बर्तन को ग्रीस कर लिया है, ढोकले की प्लेट को, और ये मैंने बेसन लिया था और इसमें मैंने आधी चम्मच ऑयल डाला है और थोड़ा सा इनो डाल के इसको हल्के गुनगुने पानी में फेंट करके रख दिया था 15 मिनट के लिए। और हमने जो ये बर्तन पे वो लगाया है, इसमें हम इसको ढोकले के पैटर्न को डाल लेते हैं इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसको इस बर्तन में फैला लिया है अच्छे से, इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स, इसे अच्छे से ऐसे करेंगे और बस। ये मैंने इडली का बर्तन है मेरा, इसमें मैंने पानी डाल के रख दिया है। पानी गर्म हो गया है। अब इसको मैं इसमें सेट कर देती हूँ। फ्रेंड्स, 15 मिनट के लिए हम इसे कवर कर देते हैं, ऊपर से ढककर रख देते हैं और 15 मिनट में हमारा ढोकला बनकर तैयार होने वाला है। चलो फ्रेंड्स, हम चेक करते हैं हमारा ढोकला बना है या नहीं बना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे ऐसे निकालेंगे और हम किसी नाइफ की उससे इसको ऐसे करके देखेंगे। अगर नाइफ से नहीं लगा है तो समझिए हमारा ढोकला बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स देखिए, हम इसे निकालेंगे। इधर बर्तन को हम नीचे रख लेते हैं और बहुत सावधानी से निकालना है जिससे आपके हाथ न जले। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इस ट्रे को हमने निकाल लिया है। देखिए, आप देख ही रहे होंगे हमारा ढोकला कितना फूला फूला बना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ढोकला एकदम से फूला फूला ढोकला बनकर हमारा ऐसे तैयार हो गया है। एकदम स्पंजी ढोकला बना है। अभी मैं इसको 5 मिनट के लिए ठंडा होने देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ढोकला ये ठंडा हो रहा है, इसमें हम इसका तड़का तैयार करते हैं। ये मैंने सरसों का ऑयल लिया है, इसमें कुछ लंबी इस तरीके से काट के 3-4 मिर्च ली है, थोड़ा कड़ी पत्ता और धनिया पत्ता लिया। फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये राई ली है। देखिए फ्रेंड्स, तेल गरम हो गया है, राई को डाल दिया है। इसी के साथ हम ये डाल देंगे और इसे अच्छे से हम चलाएंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। इस तरीके से हमने इसको तड़के को तैयार कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमने इस ढोकले को इस प्लेट में निकाल लिया। आप देख ही रहे होंगे कितना स्पंजी हमारा ढोकला बनकर तैयार हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, इस तड़के को हम इसके ऊपर इस तरीके से डालेंगे फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से डाल दिया है। देखिए फ्रेंड्स, और इसको ऐसे ऐसे धीरे धीरे इसको फैलाएंगे। अगर आपको नमकीन ढोकला रखना है तो आप इस तरह से रख सकते हैं, ये भी बहुत टेस्टी लगता है। अगर आप मीठा चीनी वाली चाशनी का ढोकला खाना चाहते हैं तो हम एक चाशनी तैयार करेंगे और उसको जब हमारी चाशनी तैयार हो जाएगी इसके ऊपर से अच्छे से डाल देंगे। फिर इसको फ्रिज में भी सेट कर सकते हैं। वैसे भी अगर गरम गरम खाना है तो ये तीखा वाला भी आप खा सकते हैं फ्रेंड, बहुत टेस्टी ढोकला बनता है। इसके हम पीसेस काट लेते हैं इस तरीके से। देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमें इसके पीस काट लेने हैं। ऐसे देखिए, सारे को इसी तरीके से कट करके के पीसेस बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना स्पंजी ढोकला मेरा बनकर तैयार हुआ है। अगर फ्रेंड्स मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।